फेमस एक्टर और बिग बॉस तेरल के विनर सिध्धार्थ शुकला, सिध्धार्थ शुकला का 2 सितंबर को होट अटेक से निधन हो गया इस खबर ने उनके फैमिली, दोस्तों के साथ साथ फैंस को भी एक गहरो सद्मा दिया है हर कोई उनके अचानक चले जाने से बहुत ही दुखी नजर आया है वही सोशल मीडिया पर लगातार सिध्धार्थ को लेकर शेयर की जा रही खबरों से दुखी होकर उनके परिवार ने सोमवार को एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि क्रिपया सभी परिवार की निच्टा का सम्मान करे इस बयान में सिध्धार्थ के परिवार ने उन सभी का आभार जताया जो सिध्धार्थ की यात्रा का हिस्सा रहे हैं और उन्हें बिना शर्ट प्यार दिया है उन्होंने आगे कहा कि ये निश्चित रूप से यही समाप्त नहीं होता है क्योंकि वो अब हमारे दिलों में हमेशा के लिए जिन्दा रहेगा सिध्धार्थ ने हमेशा अपनी प्राइवसी को महत्व दिया इसलिए हम आपसे अनुरोद करते हैं कि हमारे परिवार को निश्चता बनाए रखे बयान में उन्होंने मुंबई पुलिस बलको उनकी सम्वेधन शीनता और करुना के लिए भी धन्यवाद दिया उन्होंने कहा कि वो हमारे लिए एक धाल की तरह रहे हैं हमारी रक्षा करते हैं और दिन के हर मिनुट हमारे साथ खड़े रहते हैं कृपया उसे अपने विचारों और प्रार्थनाओं में रखे ओम शान्ती, शुकला परिवार इन शो में नजर आये थी सिध्धार्थ शुकला बता दे कि सिध्धार्थ ने अपने करिया की शुरुआत मॉडल के रूप में की थी इसके बाद उन्होंने टीवी बाबूल का आंगन छूटे नामे काम किया था फिर उन्होंने में लीड के तौर पर फेमस शो बालिका वधू में काम किया जिसमें सिध्धार्थ की काम को काफी पसंद किया गया था इसके अलावा वो रियालिटी शो जलक दिखला जाच्छे, फियर फैक्टर, खुत्रों की खिलारी साथ और बिग बॉस तेरल में भी शामिल हुए थे बिग बॉस में उनकी जोडी शहनाजगिल के साथ काफी पसंद की गई दोनों ने इस शो में लोगों को खूब प्यार पाया मालूम हो कि सिध्धार्थ ने साल 2014 में करुम जोहर की फिल्म हम्टी शर्मा की दुलहनियों से बॉलीवुड में कदम रखा था वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें